किसान भाइयों, जुलाई का महीना शुरू हो चुका है और जुलाई के महीने में आपको बरसाती जो मिर्च की खेती है उसको आप कैसे लगा सकते हैं और मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बरसाती मिर्ची की खेती के बारे में atoz जानकारी देने वाला हूँ। यानी कि जो मिर्ची की खेती लगाने से अब और cultivation तक का पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको मिलेगा। आपसे मेरा निवेदन है किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को ज़रूर दबा दें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगा सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, तो आप दूसरा मेरा नया वीडियो भी देख सकते हैं। नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel earn to business में। तो किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं कि हरी मिर्ची की जो खेती है उसके लिए हमें अपने खेत को तैयार कैसे करना है और किन किन सावधानियां बरतनी पड़ेगी हमको। तो सबसे पहले अपने खेत को अच्छी तरह से, अभी जैसे कि बारिश हो गई है तो आपको उसमें सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं है। खेत को अच्छी तरह से आपको जुताई करा लेनी है, गहरी जुताई करानी है। हैरो की सहायता से जुताई कराने के बाद में उसमें पाटा बिल्कुल ना चलाएं, जिससे कि उसको सात से आठ दिन तक ऐसे ही खुला पड़ा रहने दें, जिससे कि जो मोटा घास होती है, जो उसकी जड़ होती है, वो सूख जाएगी। तो आपकी जो mirch ki kheti जब तैयार होगी तो उसमें खरपतवार भी बहुत ही ज़्यादा कम होगा। तो सबसे पहले जो मिर्ची की खेती के लिए जो उच्चतम तापमान जो माना जाता है पंद्रह डिग्री सेल्सियस से पैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड माना जाता है। वहीं बात करते हैं खेत की जो पीएच वैल्यू है, पीएच वैल्यू का मान कितना होना चाहिए, तो पीएच वैल्यू 6.5 से लेकर 7.5 उपयुक्त माना जाता है। और साथ ही में किसान भाइयों, अगर आपको अपनी फसल से उत्पादन ज़्यादा लेना है तो उसके लिए सबसे पहले जब अपना खेत की जब जुताई पहले जुताई करा देंगे तो उसके बाद में प्रति वन एकड़ के हिसाब से तीन ट्रॉली अपने खेत में गोबर की सड़ी हुई खाद को डाल देना है, जिससे कि ज़मीन की जो उर्वरक शक्ति है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और उसी के साथ में आप कुछ रासायनिक खाद भी उसमें डाल सकते हैं। आप जैसे कि डाल सकते हैं सत्तर किलोग्राम नाइट्रोजन डाल सकते हैं, अड़तालीस किलोग्राम फास्फोरस डाल सकते हैं, वहीं पचास किलोग्राम पोटेश का भी यूज कर सकते हैं अपने खेत में। जिससे क्या होगा, अगर आप ये अपने खेत में उर्वरक रासायनिक खाद डालते हैं तो आपकी जो खेत की जो उर्वरक शक्ति है वो बढ़ जाएगी, जिससे कि आपका उत्पादन और जो फल की जो क्वालिटी है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। और बात करते हैं जो उन्नत किस्में हैं मिर्च की, वो कौन-कौन सी हैं।
काशी अनमोल है, काशी विश्वनाथ है, जवाहर मिर्च है दो सौ तिरासी और जवाहर मिर्च दो सौ अठारह, पूसा सदाबहार, पूसा ज्वाला है। वहीं साथ में एस सोलह और एस छियासी तेईस पैंतीस और आज़ाद मिर्च। किसान भाइयों, ये जो मैंने आपको उन्नत किस्में बताई हैं, उनसे आप प्रति एकड़ के हिसाब से 500 कुंटल से 550 कुंटल उत्पादन ले सकते हैं प्रति एकड़ के हिसाब से। और जहाँ मैं आपको बता दूँ, अगर आप मिर्च की बरसाती खेती करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने खेत में बिल्कुल भी जल भराव की समस्या ना हो। अगर जिस खेत में आप मिर्च की खेती लगा रहे हैं तो उसमें जल भराव बिल्कुल नहीं हो, उस खेत में आपको मिर्च की रोपाई करें। और किसान भाइयों, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कृषि विज्ञान का जो यानी कृषि अनुसंधान का जो टोल फ्री नंबर है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप कॉल भी कर सकते हैं, वहाँ से जानकारी भी और भी ले सकते हैं। और बात करते हैं जैसे कि अगर हम कच्ची गोबर की खाद डाल देंगे तो उसके बाद में आप बेड बना कर बेड बना सकते हैं, क्योंकि बरसाती मौसम में आपको बेड बना करके ही मिर्ची की खेती की रोपाई करें, जिससे कि जल भराव होगा तो आपकी फसल में कोई नुकसान नहीं होगा। और साथ ही में जो आलू बोने वाली मशीन होती है उसकी सहायता से भी आप बेड मेड़ बनवा सकते हैं, क्योंकि उसकी जो हाइट होती है वो अच्छी खासी होती है, उसके बल पानी बल जल भराव होता है तो कोई आपकी फसल में नुकसान नहीं होगा। अब बात करते हैं कि सीड की आवश्यकता कितनी पड़ेगी और सीड की जो बुवाई है वो कैसे करनी चाहिए और अपने सीड को ट्रीट कैसे करना चाहिए। तो मिर्च के जो सीड है, नर्सरी आप तैयार करना चाहते हैं तो आपको एक एकड़ के लिए आपको 200 से 250 ग्राम बीज की आवश्यकता पड़ेगी। साथ ही में आपको सीड को ट्रीट करना पड़ेगा। 30 ग्राम का कैप्टोग्राम आता है, उससे आप ट्रीट कर सकते हैं। और साथ ही में जो क्यारी आप बनाएंगे 10 बाई 10 की क्यारी बना सकते हैं। क्यारी जो आपकी जो खेत की जो समतल लेवल है उससे ऊंची होनी चाहिए, या बेड बना के नर्सरी को तैयार कर सकते हैं। साथ ही में जहाँ तुम आप नर्सरी तैयार करेंगे वहाँ पर धूप का आना जाना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि धूप नहीं आएगी तो वहाँ पर आपकी नर्सरी ज़्यादा ग्रो नहीं करेगी। और बेड पर हाथों से बुवाई करें, लाइन टू लाइन बुवाई करें और उसके बाद में आप जब बुवाई कर देंगे तो आपकी जो नर्सरी है पंद्रह से बीस दिन में एकदम तैयार हो जाएगी। तो वहीं पर आप जब बीज को जो बो के आपने नर्सरी तैयार कर ली है, उसके बाद में अपनी रोपाई करनी है तो रोपाई करते समय आपको एक माइक्रोजाइम का एक घोल बना करके पौधों की जड़ को भिगो करके रोपाई करें, जिसकी आपकी जड़ों का ग्रोथ जल्दी हो और उसमें कोई इंसेक्टिसाइड किलर ना लगे। और जो पौध की रोपाई आपकी जो दूरी होनी चाहिए 40 से 60 सेंटीमीटर की मिनिमम दूरी होनी चाहिए।
अब बात करते हैं किसान भाइयों, खरपतवार नियंत्रण कैसे कर सकते हैं। तो खरपतवार को आपको लेबर की सहायता से ही उसमें निराई गुड़ाई कराएं और इसमें रासायनिक दवाइयों का स्प्रे बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसके पत्ते वो बहुत नाजुक होते हैं तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ जाएगा, जो कि आपकी ज़्यादा दवा गिर गई अगर किसी पेड़ पर वो जल जाएगा। तो बात करते हैं कि रोग कौन-कौन से इस फसल में आते हैं। तो एक रोग आता है कुकड़ा रोग, एक होता है उपटा रोग। जो उपटा रोग होता है वो पत्तों यानी कि सूखने लगते हैं, और जो कुकड़ा रोग होता है पत्तों का सुकड़ना, यानी कि जो पत्ता होगा आपका एकदम हिट जाएगा पूरा, तो उसमें आपको मार्केट से जो आपकी नज़दीकी जो दुकानों से आपको ये मिल जाएगी। वहीं cultivation की बात करें तो किसान भाइयों आप 9 से 10 बार तुड़ाई कर सकते हैं। किसान भाइयों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर दें।